नमस्कार, वंदे मातरम। मैं बलदेव राजपूत, दुर्ग, छत्तीसगढ़ से। यह वीडियो स्पेशली सप्ली और Fail के बच्चों के लिए मैं बना रहा हूं, ताकि जो बच्चे सप्ली आए हैं वो कौन से स्टेप्स को फॉलो करें कि उनको आने, आगे आने वाले समय में बहुत कम तकलीफ हो। दूसरा, जो बच्चे Fail हो गए हैं उनके मन में भी बहुत सारी क्वेरीज हैं, तो मैं इस वीडियो के माध्यम से सारे जो उनके डाउट्स हैं उनको क्लियर करने की कोशिश करूंगा। अभी हम देखते हैं कि सप्ली और Fail अगर आप आए हैं तो उसमें आप क्या-क्या कर सकते हैं। सबसे पहले चलिए शुरू करते हैं सप्ली से। ध्यान दीजिएगा, अगर आप Durg University मतलब हेमचंद यादव विश्वविद्यालय या PTRSU मतलब Pt Ravi Shankar Shukla University में अगर पढ़ रहे हैं तो इन दोनों के एग्जाम्पल के माध्यम से मैं छत्तीसगढ़ के बाकी सारे कॉलेजेस को डिफाइन करूंगा। तो डीयू हो गया या PTRSU हो गया, इन दोनों में सप्ली जो है वो एक सब्जेक्ट में दिया जाता है। अगर आप किसी एक सब्जेक्ट में पासिंग मार्क्स से कम स्कोर करते हैं तो उस कंडीशन पे आपको सप्लीमेंट्री डिक्लेयर किया जाता है। अगर आपको सप्लीमेंट्री दे दिया गया है तो आपको सबसे पहला काम क्या करना है, rechecking या recounting में आप सबसे पहले फॉर्म डालिए। लगभग दो सौ पचास रुपये दे के आप rechecking या recounting करा सकते हैं। इसे ही Revaluation कहा जाता है। अब जो रिवेल का रहता है उसका फॉर्म कब तक भरा जाता है, ये एक सामान्य प्रश्न है। तो याद रखिएगा, जिस दिन भी इंटरनेट पे आपका रिजल्ट घोषित हुआ है उस दिन से लेके पंद्रह दिन तक आपको जो है rechecking या recounting के लिए आप फॉर्म भर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका रिजल्ट पाँच जून को आया है तो आप बीस जून तक, अगर आपका रिजल्ट दस जून को आया है तो आप पच्चीस जून तक जो है वो फॉर्म भर सकते हैं। मतलब जिस दिन इंटरनेट में आपका जो आंसर, जो आपका रिजल्ट है वो अपलोड होता है उसके बाद से पंद्रह दिन का आपको समय मिलता है rechecking या recounting में डालने के लिए। तो अगर आप सप्लीमेंट्री है तो सबसे पहला काम कीजिए, आप rechecking में डालिए पंद्रह दिन के अंदर में। अब ये दूसरा प्रश्न आता है कि सर rechecking का रिजल्ट कब आता है। जो इसका रिजल्ट आता है one week before supplementary exam, मतलब जिस दिन भी सप्लीमेंट्री एग्जाम होगा उसके एक हफ्ते या दस दिन पहले आता है rechecking का रिजल्ट। इसके बारे में मैं आपको एक चीज और बता दूं, अगर आप rechecking में अगर पास हो जाए रहेंगे और उसके बाद अगर rechecking में आप पास हो जाते हैं तो इस कंडीशन पे अगर आप सप्लीमेंट्री का फॉर्म भरते भी हैं तो आपका जो एडमिट कार्ड है वो नहीं आता। अगर आपने सप्लीमेंट्री का फॉर्म भरा हुआ है और फॉर्म भरने के बाद अगर आपका एडमिट कार्ड आपके कॉलेज तक नहीं पहुंचता है या आपका एडमिट कार्ड ऑनलाइन नहीं दिखाता है, इसका मतलब यह है कि आपने जो rechecking में भरा था उसमें आप पास हो गए हैं। तो सबसे पहला स्टेप आपको क्या करना है, rechecking में डालना है। rechecking में डालने के बाद अगर आप रेगुलर स्टूडेंट हैं तो आप नेक्स्ट सेशन में एडमिशन ले सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तो सेकेंड ईयर में, सेकेंड ईयर के स्टूडेंट है तो फाइनल ईयर में आप एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन यदि आप अगर फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं तो उस कंडीशन पे आप एमएससी, एमए या एमकॉम रेगुलर नहीं कर पाएंगे, उसको आपको प्राइवेट करना होगा। मतलब अगर आपका बीएससी फाइनल या बीए फाइनल या बीकॉम फाइनल ईयर में अगर आप सप्लीमेंट्री आए हैं तो उस कंडीशन पे आपको जो मास्टर डिग्री है, मतलब एमएससी, एमए या एमकॉम, इसको आपको प्राइवेट करना पड़ेगा, क्योंकि जो रिजल्ट है सप्लीमेंट्री का वो लगभग अक्टूबर नवंबर में आता है। तो अगर आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तो सेकेंड ईयर में, सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं तो फाइनल ईयर में आप अगर एडमिशन ले सकते हैं 30 से 50% फीस देके, अगर आप रेगुलर स्टूडेंट हैं तो। अगर आप प्राइवेट स्टूडेंट हैं फर्स्ट ईयर के सेकेंड ईयर रेगुलर करना चाहते हैं, या आपने first year second year private किया हुआ है, फाइनल ईयर अगर आप रेगुलर करना चाहते हैं तो भी आप 30 से 50% तक फीस दे सकते हैं और एक एप्लीकेशन देंगे कि मैं सप्ली आया हूं इसलिए मैं इतनी कम फीस दे रहा हूं, जैसे ही मेरा सप्लीमेंट्री क्लियर होता है मैं पूरी फीस पटा दूंगा करके, तो उस कंडीशन पे आप जो है रेगुलर एडमिशन भी ले सकते हैं। तो अभी अपन बात करते हैं, सबसे पहले आपको क्या करना है, rechecking में डालना है। rechecking के बाद अगर आप रेगुलर स्टूडेंट हैं और आगे भी पढ़ाई रेगुलर करना चाहते हैं तो आप 30 से 50% तक फीस देके रेगुलर एडमिशन ले लीजिए। इसके बाद जो अगला काम आपको करना होगा वो सप्लीमेंट्री का फॉर्म भरना होगा। ये सप्लीमेंट्री का फॉर्म आएगा अगस्त में। अब कई बच्चे पूछते हैं सर अगर हम rechecking में भरे हैं, अगर वहाँ से हमारा अगर पास हो जाएंगे तो हमारा ये वाला जो सप्लीमेंट्री का जो फॉर्म भरेंगे उसका पैसा डूब जाएगा। एक्चुअल में पैसा डूबता नहीं है। अगर आप rechecking में पास हो जाते हैं और आपने सप्ली का फॉर्म भी भर दिया है तो 1300 1500 जो भी आप रुपए देके आप सप्लीमेंट्री का फॉर्म देते हैं, अगर आप पास होते हैं तो यूनिवर्सिटी में अगर आप क्लेम करेंगे तो उस कंडीशन पे सप्लीमेंट्री में फॉर्म में जो भी आपने पे किया होगा वो पैसा आपके अकाउंट में वापस आ जाता है। तो एडमिशन आपने ले लिया, एडमिशन लेने के बाद आप सप्लीमेंट्री का फॉर्म भरेंगे अगस्त में। अगस्त में भरने के बाद सप्लीमेंट्री का जो एग्जाम है वो सितंबर के आसपास होता है। अब ध्यान दीजिएगा, इस एग्जाम से ठीक पहले एक हफ्ते या 10 दिन पहले आपका जो है वो rechecking का रिजल्ट आएगा। अगर आप पास हो गए हैं rechecking में तो यूनिवर्सिटी में क्लेम करके आपने सप्लीमेंट्री में जो फॉर्म भरा हुआ था उसका पैसा आप वापस ले सकते हैं। अगर आप rechecking में पास नहीं होते हैं तो सप्लीमेंट्री आप एग्जाम देंगे। एग्जाम देने के एक से एक महीना मतलब 30 दिन 40 दिन के बाद लगभग सप्लीमेंट्री का रिजल्ट आता है अक्टूबर के आसपास या दीपावली के आसपास मैं बोल सकता हूं। जब ये रिजल्ट आता है तो यहां पर भी दो कंडीशन होंगी। पहला कंडीशन, अगर आप पास हो जाते हैं तो आप अगर फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तो आप सेकंड ईयर में एडमिशन ले लेंगे, रेगुलर हैं तो। सेकंड ईयर के स्टूडेंट हैं तो फाइनल ईयर में ले लेंगे, और अगर फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं तो प्राइवेट एमए, एमएससी या एमकॉम आप कर सकते हैं। और यहाँ पर जब आप नेक्स्ट सेशन में जब एडमिशन ले रहे होंगे तो यहाँ पर जो आपने 30 से 50% तक फीस कॉलेज में जमा की होगी उसको आपको क्लियर करना पड़ेगा ताकि आपका जो एडमिशन है वो परमानेंट हो जाए। दूसरा कंडीशन है, अगर आप सप्लीमेंट्री में Fail हो जाते हैं तो उस कंडीशन पे आपको सुपर सप्ली डिक्लेयर कर दिया जाता है।
सुपर सप्ली का मतलब ये है कि आप जब आपका जो पेपर होगा मार्च अप्रैल में, जो रेगुलर वालों के साथ होगा, रेगुलर वालों का फॉर्म लगभग दिसंबर में भरा जाता है और उनका जो एग्जाम है नेक्स्ट सेशन का वो मार्च अप्रैल में होता है। तो मार्च अप्रैल में आपको सारे पेपर नहीं देने हैं, जिस सब्जेक्ट में आप सप्ली आए थे उसी पेपर को आपको देना है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने फिजिक्स में अगर आप सप्ली आए थे तो फिजिक्स का पेपर नंबर वन और पेपर नंबर टू आप रेगुलर स्टूडेंट के साथ देंगे। अगर मैथ्स में आए हैं तो मैथ्स का एम वन, एम टू और एम थ्री रेगुलर स्टूडेंट के साथ देंगे। तो सुपर सप्ली में होता सिर्फ फ़ायदा इतना है कि आपको सारे सब्जेक्ट नहीं देने पड़ते, आपको सिर्फ एक सब्जेक्ट देना पड़ेगा जिस सब्जेक्ट में आप सप्ली आए थे। तो ये जो पूरा लेखा जोखा है वो सप्लीमेंट्री स्टूडेंट्स के लिए है। अब हम देखते हैं कि अगर कोई बच्चा Fail हो गया है तो उस कंडीशन पे क्या-क्या हो सकता है। Fail PTRSU या डीयू दोनों में क्या है, दो या दो से अधिक सब्जेक्ट में अगर आप पासिंग मार्क्स से कम लाते हैं तो आपको Fail डिक्लेयर कर दिया जाता है। अब अगर मान के चलिए आप दो सब्जेक्ट में Fail हैं तो सबसे पहला काम क्या कीजिए, आप rechecking में भरिए, recounting में ना डाल के rechecking में भरिए। अब दो सब्जेक्ट में आप rechecking नहीं डाल सकते, आप केवल क्या कर सकते हैं, दो पेपर्स में आप जो है rechecking डाल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका मैथ्स और फिजिक्स दोनों में अगर सप्लीमेंट्री लगा है, सॉरी दोनों में अगर आपको कुछ नंबरों के लिए Fail कर रहा है तो फिजिक्स का एक पेपर और मैथ्स का एक पेपर। अगर आपको ऐसा लगता है कि फिजिक्स में आपके एक से लेके पाँच नंबर के बीच में कम है तो आप फिजिक्स फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर दोनों में आप क्या कर सकते हैं, आप, अ, rechecking में डाल सकते हैं। तो को-, दो सब्जेक्ट में अगर आप Fail हैं तो इनका चाहें तो दोनों जो सब्जेक्ट है उनके एक एक पेपर में या एक ही पे, एक ही सब्जेक्ट के दो पेपर में आप जो है वो rechecking के लिए डाल सकते हैं। तो सबसे पहला आप काम क्या कीजिए, अगर आपका दो सब्जेक्ट में आपको Fail दिखा रहा है तो या तो आप एक एक सब्जेक्ट के एक एक पेपर में आप डाल दीजिए या एक ही सब्जेक्ट के दोनों पेपर में आप rechecking डाल दीजिए। जब आप rechecking डालते हैं तो इस कंडीशन पे आपके सामने दो स्थितियां होंगी। मान के चलिएगा आप अगर दोनों में पास हो जाते हैं, अगर मान लो दोनों में आपके थोड़े-थोड़े नंबर कम हैं तो उस कंडीशन पे आप पास हो जाएंगे। और अगर आपके ज़्यादा नंबर कम हैं और दो सब्जेक्ट में से आप सिर्फ एक सब्जेक्ट में पास होते हैं तो एक सब्जेक्ट में आपको सप्ली डिक्लेयर कर दिया जाएगा। जब आप सप्ली आ जाएंगे तो उस समय जब देखिएगा सप्ली का रिजल्ट कब आता है, मैंने बताया rechecking का रिजल्ट कब आता है, सप्लीमेंट्री एग्जाम के एक हफ्ता पहले। तो उस कंडीशन पे क्या होगा, जब आपको सप्ली दे दिया जाएगा तो उस समय तो एग्जाम फॉर्म का जो डेट रहेगा, जो एग्जाम फॉर्म का डेट रहेगा वो तो निकल चुका होगा। तो एग्जाम फॉर्म का डेट निकल जाया रहता है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आप कुलपति के पास जाएंगे, एप्लीकेशन देंगे और अपनी सिचुएशन को बताएंगे। इस कंडीशन पे स्पेशल परमिशन कुलपति के द्वारा दिया जाता है, चांसलर के द्वारा दिया जाता है। और इस स्पेशल परमिशन में क्या होता है, आप जो है सप्लीमेंट्री का फॉर्म वहाँ सबमिट करते हैं, जो सप्लीमेंट्री ए की जो पर्टिकुलर फीस है उसे वहाँ सबमिट करते हैं। उसके बाद उनके द्वारा जो परमिशन रहता है वो रोल नंबर जनरेट करके अपने लेटर हेड में लिख के देते हैं।
जिससे जहां आपका, जहां आप पढ़ रहे होंगे, चाहे वो प्राइवेट हो या रेगुलर हो, जहां आपने पहले एग्जाम दिया होगा उसी सेंटर में आपके लिए एक रोल नंबर जनरेट करके आपको पर्टिकुलर वहां पे एग्जाम देने का मौका दिया जाता है। तो ये कब होता है? जब आपने दो सब्जेक्ट में rechecking में डाला, सॉरी दो पेपर में आपने rechecking में डाला और दो में से एक सब्जेक्ट में आप पास हो गए, एक सब्जेक्ट में पास हो गए तो आप क्या आ गए, Supply आ गए। Supply आने से आप कुलपति के पास गए, आपने एप्लीकेशन लिखा, एप्लीकेशन लिखने के बाद आपको स्पेशल परमिशन दिया गया और आप जो है वो क्या किया, आपके रोल नंबर जनरेट किए गए, आपने फीस दिया, फीस देने के बाद आप किसका एग्जाम दे पाएंगे, सप्लीमेंट्री का पेपर दे पाएंगे। अब सप्लीमेंट्री का जब आप एग्जाम देते हैं तो यहां पर क्या होता है, आपके सामने या तो आप पास हो जाएंगे या तो आप Fail हो जाएंगे। अगर Supply में आप Fail हो जाते हो तो आप सुपर Supply दोगे, जैसा इस केस में हो रहा था। और अगर मान के चलिए कि आपका ये जो स्पेशल परमिशन है वो आपको नहीं मिलती है, मतलब ये जो आपका आपने rechecking में डाला, rechecking में डालने के बाद आप एक सब्जेक्ट में Supply आए, लेकिन इतना ज़्यादा लेट हो गया rechecking का रिजल्ट आने में कि मान के चलिए सिर्फ एक या दो दिन ही बचे हैं, और उस कंडीशन पे अगर आपको कोई भी जो आपका किसी भी एंगल से अगर परमिशन नहीं मिल पाती है, मतलब अगर ये वाला जैसे सब्जेक्ट में आप पास हुए, ये सब्जेक्ट मतलब दो सब्जेक्ट में से किसी एक सब्जेक्ट में आप पास होते हैं, पास होने के बाद आपको अगर स्पेशल परमिशन नहीं मिल पाती है, मतलब बहुत ज़्यादा डिले हो जाता है, उस कंडीशन पे आपको सुपर Supply डिक्लेयर कर दिया जाएगा। और सुपर Supply डिक्लेयर करने के बाद जो मार्च अप्रैल में जो नॉर्मल बच्चों के एग्जाम होते हैं उनके साथ आप सिर्फ एक सब्जेक्ट का पेपर देंगे। तो ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो दो सब्जेक्ट में Fail होने वाले बच्चों के लिए है। अब अगर कोई बच्चा तीन या तीन से अधिक सब्जेक्ट में Fail होता है तो मेरा पर्सनल सजेशन है कि आप कोई भी ना rechecking में डालिए, ना recounting में डालिए, ना किसी भी तरह का कोई एफर्ट डालिए, क्योंकि अगर आप तीन या तीन से ज़्यादा सब्जेक्ट में Fail हैं तो उस कंडीशन पे आपका कुछ भी नहीं हो सकता, आपका सिर्फ पैसा और समय बर्बाद होगा। इससे अच्छा कि अगर आप सिर्फ दो सब्जेक्ट में Fail हैं तो इस प्रोसेस को फॉलो कर लीजिए, अगर आप एक सब्जेक्ट में Fail हैं तो इस प्रोसेस को फॉलो कर लीजिए, तो ही आपको लाभ मिलेगा। तीन या तीन से अधिक सब्जेक्ट में Fail होने वाले बच्चों का कुछ नहीं हो सकता। ये सुनने में थोड़ा बुरा लगता है बट रियलिटी यही है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि सप्लीमेंट्री और Fail से रिलेटेड मैं आपको जो चीज़ें हैं उनको समझा पाया होऊंगा। अगर आपको इस वीडियो में और कोई डाउट लगे तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, ताकि आगे आने वाले वीडियो में मैं उसे कवर कर पाऊँ। मैं उम्मीद करता हूं कि आज का यह वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।